हालो फ्रेंड्स नमस्कार और स्वाइब का आपके अपने फेवरिट यूट्यूब कैनल देमान राजे देमान में है फ्रेंड्स आज डिफ्रेंशेशन में हम question solve करना सिखेंगे जहां पर जो function है वो infinity तक जा रहा हो जैसे हमारे पास एक question है y is equal to 10x plus 1 over 10x plus 1 over 10x plus 1 over 10x plus इसी तरह से infinity तक repeat हो रहा हो या फिर एक और question है y is equal to sin x plus 1 over sin x plus ये भी infinity तक repeat हो रहा हो एक और question है y is equal to x plus 1 over x plus ये भी infinity तक repeat कर रहा हो तो friends इस टाइब की question को हम solve कैसे कर सकते हैं हमारे पास इनको solve करने के लिए एक formula है यह formula है यहाँ पर जो fx है वो यह वाला portion होगा जो repeat कर रहा है और इसी को हम इसकी derivative लिखेंगे यहाँ पर तो इस function की differentiation हमारे पास आएगी dy over dx is equal to y, y का मतलब हमने substitute करके रखा है y के बराबर, y into y dash x यहाँ पर x है, यह जो repeat कर रहा है over 2y minus fx, fx की जगर यहाँ पर x है तो यह answer आएगा, y into x की derivative होगी 1 over 2y minus x, तो यह ही इसका answer आजाएगा इसी तरह से इस question को हम solve करना चाहें तो यह आएगा dy over dx is equal to y into इस function की differentiation, तो इस function की differentiation होती है cos x over 2y minus as it is लिख दिंगे यहाँ पर और sin x आजाएगा और यह हमारा solution हो जाएगा और friends, अगर 10x plus 1y 10x plus so on हो तो यह हमारे पास आएगा dy over dx is equal to y into इसकी derivative, तो 10x की derivative, लिख देते हैं यहाँ पर जो के होती है, sec square x over 2y minus fx y 10x की derivative होती है, sec square x और denominator में लिखेंगे 2y minus fx की जगा 10x और यह answer आता है, कैसका तो friends, यह question हमारा solve कैसे होता है, हमने formula कैसे यह निकाला है तो असद से पहले हम क्या करेंगे, y is equal to पहली term को as it is लिख देंगे, plus one over जहां से यह sequence repeat हो रही है, देखिए यहां से, दवारा से repeat हो रही है fx plus something, तो यह यहां से लेकर इसको फिर से y के बराबर assume कर लेंगे, तो यह जाएगा one over y उसके बाद हम इसको solve करेंगे, तो हम multiply कर जते हैं y से, तो y से multiply करने के बाद आएगा, y square is equal to y fx plus one फिर, अब यह implicit function हो जाएगा, इसकी derivative करेंगे, तो वो आएगी two y divided dx is equal to, यह product of two function है तो first function derivative of second plus second into derivative of first, वो होगा dy over dx plus one की derivative है, 0, अब हम इसको rearrange करके लिख सकते हैं, तो dy over dx आजाएगा हमारे पास y f dash x over 2y minus fx, और यह है हमारा formula था, तो friends, इस type की differentiation को निकालने के लिए हमारे पास, यह तो formula था, इसकी help से, आज हमने कुछ question सोर्ब की, आपको question कैसे लगे, comment box में comment करके जरूर बताएं, मैं कुछ question लिख रहा हूँ, अगर वो absorb कर पाएं, तो answer comment box में दीजिएगा, और अगर आपने channel को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो जल्दी से subscribe करें लिए, इसी तरह की mathematics के उपर वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद, कि बग्यू आप हूँ